रूस यूकरिन में जंग के बीच रूस में सैनिकों की कमी हो गई है खबरे आ रही है कि रूस अब खाली बैठे अफगान सैनिकों की भरती कर रहा है ये रिपोर्ट देखे ये वो अफगान सैनिक है जी ने अमेरिका और बेटेंड जैसे देशों ने ट्रेणिंग दी है खबर है कि अमेरिका ने इन अफगान सैनिकों के प्रसिक्षड पर करीब 90 बिलियन डॉलर खर्च किये थे पिशले साल अफगानिस्तान पर तालिवान के कवजे के बाद इन अफगान सैनिकों ने या तो देश छोड़ कर दूसरे देशों में पना ले ली या फिर तालिवान के डर से गुमनाम हो गए पिछले साल अगस्त में अमेरिकाई ने जब अफगानिस्तान छोड़ा था उस दोरान ऐसे अफगान सैनकों की संख्या 20 से 30 हजार थी डेली मेल की रिपोर्ट के मुदाविक अफगानिस्तान में वरिष्ट सैन और सुरक्षा दिकारियों को डर है कि 10 हजार सैनकों को इसमें शामिल होने के लिए लुभाया जा सकता है क्योंकि उनके पास खोने के लिए कुछ नहीं है कहा तो ये भी जा रहा है कि रूसी सेना में अफगानिस्तान के भूत पूर्व कमांडरों की भी भरती की जा रही है साथ ही अफगानिस्तान के वार वेटरंस को भी जंग के लिए जॉब पर रखा जा रहा है दरसल जंग के बीच युक्रेन ने रूस को भी काफी नुक्सान पहुचाया है रूसी राश्वदी पुतीन ने 3 लाख अतिरिक्त लोगों को रूसी सेना में भरती करने का फैसला किया है और अब रूस की नजर अफगान सैनिकों पर है झाल झाल झाल